Hard Hitting Vlogs. Hello viewers, भी आज के हमारे वीडियो का टॉपिक है लोकसभा इलेक्शंस 2024। दोस्तों, इलेक्शन तो छोड़िए, सर्वे में भी 200 का आंकड़ा पार नहीं कर पाती थी बीजेपी। दोस्तों, मोदी को प्राइम मिनिस्टर कैंडिडेट की घोषणा के बाद कैसे बदल गई ये तस्वीर, आइए कुछ सर्वेक्षणों के द्वारा हम इसकी पड़ताल करते हैं। दोस्तों, बीजेपी के नेतृत्व में राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन 2014 से लगातार दूसरी बार सत्ता में है और 2024 में तीसरी बार सरकार बनाने के लिए पूरा जोर लगा रहा है। 2014 हो या फिर 2019, दोनों बार के लोकसभा चुनाव में बीजेपी को इतनी सीटें मिली कि वो अकेले दम पर सरकार का गठन कर सके। लेकिन 2014 के पहले एक दौर ऐसा भी था जब चुनाव तो छोड़िए, बीजेपी को सर्वे में भी 200 से ज़्यादा का आंकड़ा पार नहीं कर पाती थी। उसी दौर का विश्लेषण करते हैं कि कैसे एक घोषणा ने बीजेपी के लिए पूरे समीकरण ही बदल दिए। पहले एक नज़र 2014 के लोकसभा चुनाव के नतीजों पर डालते हैं, इससे बीजेपी की बढ़ती ताकत को समझने में आसानी होगी। 2014 के आम चुनाव में एनडीए को 336 सीटें मिली। बीजेपी ने दो सौ बयासी सीट जीतकर बहुमत यानी कि दो सौ बहत्तर के जादुई आंकड़े को पार कर लिया। तीन दशक बाद ऐसा हुआ था। इससे पहले दो हज़ार उन्नीस सौ चौरासी में कांग्रेस को पूर्ण बहुमत मिला था। इंदिरा गांधी की हत्या के बाद उपजी सहानुभूति में कांग्रेस के पक्ष में लहर चल रही थी और पार्टी ने 404 सीटें जीती थीं। तब से देश में जोड़ तोड़ की सरकारें ही बनती आ रही थीं। दोस्तों, पिछले चुनाव में 200 के नीचे रहने वाली पार्टी ने ये करिश्मा कैसे किया? 2014 के एक सर्वे में इसकी वजह साफ दिखाई देती है। जनवरी 2014 में मूड ऑफ द नेशन नाम के सर्वे सामने आया था। पिछले पाँच साल में ये पहली बार था जब इस सर्वे ने बीजेपी के नेतृत्व वाले एनडीए को 200 के पार पहुंचते हुए दिखाया था। इसके महज छः महीने पहले इसी एजेंसी ने सर्वे किया था। इस सर्वे में एनडीए को 155 सीटें मिलती दिखाई गई थीं, जब कांग्रेस के नेतृत्व वाले यूपीए को एक सौ सैंतीस सीटें मिलने का अनुमान लगाया गया था। बाकी सीटें अन्य दलों के खाते में दी गई थीं। दोस्तों, अगस्त 2013 और जनवरी 2023 के इन दो सर्वे के बीच देश की राजनीति में एक बड़ा घटनाक्रम घटा, जब 2013 के सितंबर में एनडीए के सबसे बड़े घटक दल के रूप में बीजेपी ने प्रधानमंत्री पद के लिए गुजरात के तत्कालीन मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी को अपना नेता चुना था। नरेंद्र मोदी के एनडीए का प्रधानमंत्री का चेहरा बनने के बाद गठबंधन के पक्ष में सारे समीकरण बनने लगे। जनवरी 2014 को सी वोटर के सर्वे में एनडीए गठबंधन को की सीटें 200 के पार दिखाई दे रही थीं। लोकप्रियता के मामले में नरेंद्र मोदी पहले से ही अपने दूसरे प्रतिद्वंदियों से काफ़ी आगे थे। इसकी गवाही सर्वे दे रहा है। जनवरी 2014 के सर्वे में बेस्ट पीएम कैंडिडेट के सवाल पर सैंतालीस प्रतिशत लोगों ने नरेंद्र मोदी का समर्थन किया था। वहीं उनके सामने राहुल गांधी को पंद्रह फ़ीसदी और अरविंद केजरीवाल को सिर्फ़ नौ फ़ीसदी लोगों ने उम्मीदवार माना था। इसके छः महीने पहले अगस्त 2014 के सर्वे में पीएम पद पर नरेंद्र मोदी बयालीस फ़ीसदी लोगों की पसंद थे, जबकि बीस प्रतिशत लोग राहुल गांधी और एक फ़ीसदी केजरीवाल के पक्ष में थे। जनवरी 2013 के सर्वे में छत्तीस प्रतिशत लोगों ने पीएम मोदी के पक्ष में थे, जबकि बाईस प्रतिशत का समर्थन राहुल गांधी को था। सी वोटर का हालिया सर्वे जनवरी 2023 में आया है। ताज़ा सर्वे के अनुसार पीएम मोदी 52 फ़ीसदी लोगों की पसंद के साथ आज भी टॉप पर है। ये आंकड़े दिखा रहे हैं कि किस तरह से लगातार पीएम मोदी का ग्राफ लगातार ऊपर बढ़ता रहा और ये भी बताता है कि उनके नाम के ऐलान ने किया किस तरह बीजेपी और एनडीए दोनों को फ़ायदा पहुंचाया। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.